नमस्कार, आप देख रहे हैं panchayati raj न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ कंचन।
सरकार शासन पर भारी दिख रहे सरपंच कान्हीवाड़ा सत्ता सरकार और शासन से भी बड़ा कान्हीवाड़ा सरपंच लक्ष्मी यादव हैं। ऐसा ये महसूस जिले के खास तौर पर कान्हीवाड़ा के ग्रामीणों को आभास होने लगा है। कारण यह है कि प्रदेश में भाजपा की सरकार होने के बाद और उस क्षेत्र के विधायक भाजपा के होने के बाद भी सरपंच लक्ष्मी नारायण यादव के विरुद्ध कोई कार्रवाई नहीं हो पा रही है, जबकि स्वयं विधायक का ये मानना है कि इससे बड़ा भ्रष्ट सरपंच जिले में कोई दूसरा नहीं है। ज्ञात हो कि कान्हीवाड़ा सरपंच लक्ष्मी यादव जब से सरपंच बने हैं तब से अखबारों की सुर्खियों में बने रहे। इनके कई कारनामे अखबार चिल्ला चिल्लाकर बयां करते हैं। इन सब के बावजूद भी लक्ष्मी यादव के विरुद्ध किसी तरह की कोई कार्रवाई न होने अपने आप में प्रश्न चिन्ह खड़ा करा है। सरपंच यादव की कार्यप्रणाली से पूरी panchayat क्षेत्र के ग्रामीण परेशान हैं। ग्राम में जहां गंदगी का साम्राज्य फैला हुआ है, वहीं पूरे गांव में अतिक्रमणकारियों का तो 12 gram panchayat के द्वारा बनाए गए शॉपिंग कॉम्प्लेक्स के सामने लक्ष्मी नारायण के चित्र और नाते रिश्तेदारों ने अतिक्रमण कर रखा है। वहीं दुकानों में भी कब्जा कर रखा है। अंग्रेजों की जमाने की सराय तो तोड़कर बनाया गया ये शॉपिंग कॉम्प्लेक्स पिछले कुछ सालों से वीरान ही पड़ा हुआ है। एक शॉपिंग कॉम्प्लेक्स की कार्रवाई न होने शासन की कार्रवाई को संदेह के घेरे में खड़ा करती है। पिछले कई दिनों से रानीवाड़ा में गंदगी का साम्राज्य फैला हुआ है। वेतन न मिलने के कारण सफाई कर्मियों ने काम करना बंद कर दिया है। सफाई कर्मचारियों ने वेतन न मिलने की शिकायत क्षेत्रीय विधायक श्री राकेश पाल से की थी और जब इस संबंध में मीडिया के कुछ लोगों ने राकेश पाल से बात की तो उन्होंने दो टूक शब्दों में कहा है कि कान्हीवाड़ा का सरपंच जैसा सरपंच पूरे देश में दूसरा कोई नहीं है। रानीवाड़ा में वितरित होने वाला जल भी दूषित हो रहा है। ग्रामीण दूषित जल का सेवन करने के कारण अपने स्वास्थ्य के प्रति चिंतित दिखाई दे रहे हैं। ग्रामीणों ने बताया कि जनपद प्राथमिक उर्दू एवं हिंदी शाला में निर्माण और मरम्मत का कार्य कराया जा रहा है, जो कि कछुआ गति से हो रहा है।
क्या नाम है आपका?
श्याम कुमार प्रजापति।
क्या समस्या है?
समस्या ये यहाँ से नाली से पानी आ रहा पूरा और पूरा गंदगी गंदा पानी है। गंदा पानी गटर का आ रहा है और बीमार हजार पड़ रहे हैं आदमी।
ये पूरा जो गंदा पानी रोड में बह रहा है, आपने panchayat के जनप्रतिनिधियों
पूरा हाँ। दिए panchayat में पर हाउ हाउ कह देते नाली खुदवाए वहां तक के जेसीबी चली और फिर पूर दिए।
नाली पूर दी गई।
और नाली खुदवा के और फिर पूर दे गए। दो बार खुद गई। कब से बह रहा है पानी? कम से कम दो साल तीन साल से हो गए।